नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे इस वीडियो में स्वागत है। दोस्तों, हम सभी को अक्सर मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम सॉल्व करते समय LCM निकालने की ज़रूरत पड़ती है और हम कौन सा तरीका लगाते हैं, वही जिसको हमें हमारे स्कूल्स में पढ़ाया गया है। मैं ये नहीं कह रहा कि वो तरीका बेकार है, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं आपको LCM निकालने की एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप कितने भी नंबर का LCM केवल दो सेकंड के अंदर अंदर निकाल पाएंगे। अब जिनको LCM का एक्चुअल मीनिंग नहीं पता उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ। मान लीजिए हमारे पास तीन नंबर हैं, टेन, ट्वेंटी और थर्टी, और मैंने आपसे कहा कि इन तीनों नंबर का LCM 60 है। इसका मतलब ये हुआ कि 60 वो सबसे छोटा नंबर है जो कि टेन से भी डिवाइड होगा, ट्वेंटी से भी डिवाइड होगा और थर्टी से भी डिवाइड हो जाएगा। यानी LCM वो सबसे छोटा नंबर होता है जो कि हमारे गिवन नंबर्स को पूरी तरीके से डिवाइड कर देता है। चलिए अब मैं आपको अपनी ट्रिक बताता हूँ। मान लीजिए हमें फाइव, टेन और फिफ्टीन इन तीनों नंबर का LCM निकालने के लिए बोला गया है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इन तीनों नंबर में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। आप कहेंगे सबसे बड़ा नंबर है फिफ्टीन। अब आप ये चेक कीजिए कि जो बाकी दोनों नंबर हैं फाइव और टेन, ये फिफ्टीन को डिवाइड कर रहे हैं। सबसे पहले हमने देखा फाइव को, क्या फाइव फिफ्टीन को डिवाइड कर देगा? आप कहेंगे बिल्कुल कर देगा। तो हम इसको यहाँ से हटा देंगे, अब हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। अब आप चेक कीजिए कि क्या टेन फिफ्टीन को डिवाइड कर देगा? आप कहेंगे बिल्कुल नहीं करेगा। तो हम क्या करेंगे, हम फिफ्टीन को डबल कर देंगे। फिफ्टीन का डबल कितना होता है? थर्टी। अब आप चेक कीजिए कि क्या टेन थर्टी को डिवाइड कर देगा? आप कहेंगे बिल्कुल कर देगा। यानी इन तीनों नंबर का जो LCM है वो आएगा थर्टी। तो इस तरीके से आप नंबर्स का LCM कुछ ही सेकंड्स के अंदर निकाल पाएंगे। मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल बताता हूँ। मान लीजिए इस बार हमें टेन, फिफ्टीन और फिफ्टी इन तीनों नंबर का LCM निकालना है। तो हमारा सबसे पहला काम क्या होगा, हमें देखना है इन तीनों में से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है। आप कहेंगे सबसे बड़ा नंबर है फिफ्टी, राइट। अब हमारे पास दो नंबर बचे, टेन और फिफ्टीन। हमने देखा टेन जो है वो फिफ्टी को पूरी तरीके से डिवाइड कर देगा, तो हम टेन को यहाँ से हटा देंगे, हमें टेन की अब ज़रूरत नहीं है। अब हमने देखा फिफ्टीन क्या फिफ्टी को डिवाइड करेगा? आप कहेंगे नहीं करेगा। तो हम क्या करेंगे, हम फिफ्टी का डबल कर देंगे, आएगा हंड्रेड। क्या फिफ्टीन हंड्रेड को डिवाइड कर देगा? आप कहेंगे अभी भी नहीं करेगा। तो इस बार हम क्या करेंगे, इस बार हम फिफ्टी का तीन गुना कर देंगे। पहले हमने दो गुना किया था, अब हम तीन गुना कर देंगे तो आएगा वन फिफ्टी।
अब आप चेक कीजिए क्या 15 150 को डिवाइड कर देगा? आप कहेंगे जी बिल्कुल कर देगा, यानी 150 ही हमारा LCM होगा। चलिए एक लास्ट एग्जाम्पल और देख लेते हैं। मान लीजिए इस बार हमें 10, 13 और 20 इन तीनों नंबर का LCM निकालना है। सबसे पहले हमने देखा सबसे बड़ा नंबर जो कि है 20। हमने देखा 10 जो है वो 20 को पूरा डिवाइड कर देगा, तो हमने 10 को यहाँ से हटा दिया। अब हमने देखा 13 जो है वो 20 को डिवाइड नहीं करेगा। अब दोस्तों इस बार हम ना 20 का 2 टाइम्स करेंगे ना 3 टाइम्स करेंगे, क्योंकि दोस्तों 13 जो है वो एक प्राइम नंबर है। प्राइम नंबर वो होते हैं जो किसी भी नंबर से कटते नहीं हैं। दोस्तों जब भी आप देखें कि यहाँ पर कोई प्राइम नंबर लिखा हुआ है और वो इस नंबर को डिवाइड नहीं कर पा रहा है, तो आप सीधा उस नंबर का इस नंबर के साथ मल्टीप्लिकेशन करवा दें, यानी 13 इंटू ट्वेंटी आएगा 260 और दोस्तों 260 ही हमारा LCM होगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को हमारा ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। अब मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ जिनके LCM आप इसी ट्रिक का यूज़ करके निकालेंगे और कमेंट बॉक्स में हमें अपने अपने आंसर बताएंगे। Thank you for watching.